बिहार में जातीय गणना को लेकर आज पटना हाईकोर्ट में सुनवाई होने वाली है। पटना उच्च न्यायालय के चीफ जस्टिस विनोद के चंद्रन और जस्टिस पार्थ सारथी की बेंच में इस पर सुनवाई होगी। यह सुनवाई दोपहर दो बजे के बाद होनी है। इसमें बिहार सरकार जातीय गणना को लेकर अपनी दलीलें पेश करेगी। आपको बता दें कि 4 मई को पटना हाईकोर्ट ने तत्काल प्रभाव से जातीय गणना पर रोक लगा दी थी। कोर्ट ने आदेश देते हुए कहा था कि अब तक जो डेटा कलेक्ट हुआ है उसे नष्ट नहीं किया जाए। हाईकोर्ट की रोक के बाद मामले में बिहार सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की थी। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा था कि अगर हाई कोर्ट 3 जुलाई को सुनवाई नहीं करता है तो हम 14 जुलाई को इस मामले में सुनवाई करेंगे। जातीय गणना पर 4 मई को हाईकोर्ट के रोक के बाद बिहार सरकार ने मामले में जल्द सुनवाई का आग्रह किया था। इस पर हाईकोर्ट ने 9 मई की तारीख तय की थी। 9 मई को सुनवाई के बाद कोर्ट ने तारीख बदलने से इनकार कर दिया था। इसके बाद बिहार सरकार ने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया। 18 मई को सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस अभय एस ओका और न्यायमूर्ति राजेश बिंदल की बेंच में मामले की सुनवाई हुई। बेंच ने कहा कि इस बात की जांच करनी होगी कि क्या यह सर्वेक्षण की आड़ में जनगणना तो नहीं है। बेंच ने कहा, हम यह स्पष्ट कर रहे हैं, यह ऐसा मामला नहीं है जहां हम आपको अंतरिम राहत दे सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने याचिका की सुनवाई 3 जुलाई तक के लिए स्थगित कर दी थी और कहा कि इस याचिका को 14 जुलाई को सूचीबद्ध किया जाएगा। अगर किसी भी कारण से रीट याचिका की सुनवाई अगली तारीख से पहले शुरू नहीं होती है तो हम याचिकाकर्ता के वरिष्ठ वकील की दलीलें सुनेंगे। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस संजय करोल ने खुद को इस सुनवाई से अलग कर लिया था। उनका कहना था कि वो बिहार में चीफ जस्टिस रहते इस मामले में पक्षकार रह चुके हैं। जातीय गणना का काम लगभग 80% पूरा कर लिया गया है, लेकिन उसे 100% करने के लिए और समय की जरूरत है। ऑफलाइन काम करीब करीब पूरा हो चुका है, बाकी आंकड़े को ऑनलाइन कलेक्ट करना है। 7 जनवरी से शुरू हुई जातीय गणना 15 मई को खत्म होने वाली थी, लेकिन उससे पहले ही कोर्ट ने रोक लगा दी। कैबिनेट से पूरी गणना पर 500 करोड़ खर्च करने की मुहर लगी है, लेकिन इसे कानूनी रूप नहीं दिया गया है। बिहार के लोगों की जाति पूछते हुए उसकी सारी जानकारी रिकॉर्ड के रूप में दर्ज की जा रही है। आर्थिक सर्वे के साथ साथ ये काम हो रहा है। दो चरणों में यह प्रक्रिया पूरी होनी है। पहले चरण के दौरान आवास आदि की गणना की गई। दूसरा चरण 15 अप्रैल से शुरू हुआ, जिसकी शुरुआत सीएम नीतीश कुमार ने खुद की, वहीं असंवैधानिक और जातियों के नाम बदलने या विलोपित करने को साजिश बताते हुए सुप्रीम कोर्ट तक फरियाद पहुंची है।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।